सौधी की रोयल फैमिली के पांच डर्डी सीक्रेट्स सौधी अरब के क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान आज भारत के दोरे पर आ रहे हैं साल 2015 में किंग सल्मान के सौधी अरब के बादशा बनने से पहले शायद ही किसी ने उनके बेटे शहजादा मुहम्मद सल्मान का नाम सुना होगा लेकिन 32 साल का ये शहजादा अब सौधी हुकूमत के सबसे ताकत पर शक्सियत के पौर पर देखा जाने लगा है सौधी रॉयल फैमिली को दुनिया की सबसे अमीर रॉयल फैमिली में गिना जाता है सौधी शाहजादे गोल्ड ट्रेटेड कारों में चलते हैं यहीं नहीं बलकि वह अपनी शांदार पार्टिया और महेंगे लाइपा स्टाइल के लिए भी दुनिया भर में मशूर हैं लेकिन इस शाही खांदान के कुछ डर्टी सी क्रेट्स भी हैं इन बटी सी क्रेट के बारे में शायरद ही कोई जानता हो आज हम आपको उन्हीं डर्टी सी क्रेट के बारे में बताने डा रहे हैं डर्टी सी क्रेट है जब किंग ने अपने भतीजे को मारी गोली 1970 के दौर में किंग फैसल सौधी अरब के किंग हुआ करते थे मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक वे जनता के बीच बेहद फिमस थे हाला कि उनका किंग बनना प्रिंस मसूध को बिलकुल नहीं आया एक दिन किंग फैसल आम लोगों से मिल रहे थे तभी प्रिंस फैसल ने उन्हें सामने से गोली माच दी प्रिंस ने किंग पर तीन गोलियां दागी किंग ही मके पर ही मौत हो गई डर्टी सीक्रेट डो रॉयल फैमिली ने कराई राजकुमारी की हत्या सुधी रॉयल फैमिली के एक डर्टी सीक्रेट में अपनी राजकुमारी की हत्या वाली घटना भी शामिल है सन 1977 में राजकुमारी मशाहल की शादी उनकी मर्जी की खिलाफ उनके चचेरे भाई से करा दी गई मशा इसके बाद पढ़ाई के लिए बेरूत चली गी वहाँ उनकी मुलाकात सौधी राजदूत के बेटे खालिद से हुई मशाह और खालिद में प्यार हो गया सौधी रॉयल फैमिली ने इसका विरोट किया मशा ने पीछे हटने से इंकार कर दिया बाद में बेरूत की एकार पार्किंग में खालिद के सामने ही मशा के सिर में गोली मार्च दी गई खालिद का भी सिर कलम कर दिया गया यह सब रोयल फैमिली के कहने पर किया गया बाद में मशाबर डॉकिमेंटरी भी बनी डर्टी सीक्रेट तीन प्रिंस के प्राइवेट प्लेइन में मिली कई टनको कीन सुधी अरब के क्राउन प्रिंस नया फिल अलफवाज को दक्षन अमेरिका और यूरोप में नशीले पद उनको कीन बरामत की गई सौधी अरब के आग रहके बाद प्रिंस को छोड़ा गया डर्टी सीक्रेट चार प्रिंस ने किया अपने गए पार्टनर कतल कब हुई घटना सन 2010 में प्रिंस सौधी बिन अब्दुल अजीज ने अपने गए पार्टनर की हत्या कर दी थी मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक यह हत्या उन्होंने सौधी अरब की जगे ब्रिटेन में की इसके चलते यह बात पूरी दुनिया को पता चल गई हत्या के जुर्म में ब्रिटिश अदालत ने उन्हें आजीवन कारवास की सज़ा सुनाई हाला की कैदियों की अदला बदली से प्रिंस ने नौकरानी का किया रेप सौधी प्रिंस माजिद बिन अब्दुल्ला अब्दुल अजीज 2015 में अमेरिका के नियुयोर्क शहर में ठैरे हुए थे यहां उन्होंने होटल रूम में एक नौकरानी के साथ जबरदस्ती की मामला कोट में पहुचा हाला की बाद में सौधी अरब ने अपने प्रभाव का इस्तिमाल करते हुए प्रिंस को भरी करवा लिया प्रिंस के खिलाफ आरोप लागने वाली नौकरानी ने केस वापस ले लिया